जय श्री राधे। जीव नित्य है और अनादिकाल से है, धाम से कभी नहीं आता है। यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं ममः। जीव की दो स्थितियां हैं, या तो इस पंचभौतिक सृष्टि में आता है जाता है, आता है जाता है, आता है जाता है। एक समय प्रलय आती है तो प्रलय के समय सूक्ष्म रूप में अपने कर्म, अपने पाप, अपने पुण्य, अपने संस्कार के सहित ठाकुर जी के रोम रोम में समा जाता है। और जो ठाकुर जी के धाम में चला गया, प्रेम सहित नित्य उनकी सेवा में चला गया, वो वहीं रहता है, वो इस सृष्टि में नहीं आता है। वो तो ठाकुर जी के पास है ही है और ठाकुर जी की नित्य अपने भावानुसार सेवा करता रहता है, धाम से कभी भी नहीं लौटता है। यदगत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। धाम में चला गया तो वापस आने का कोई कॉलम नहीं है। वो अपने कर्मानुसार, जो आपका दूसरा प्रश्न है, चौरासी लाख, चौरासी लाख योनियों में अपने कर्मानुसार आता रहता है। आप किया तो कीड़ा बन जाएगा, कभी मगरमच्छ बन जाएगा, कभी बकरी बन जाएगा, कभी मानव बन जाएगा। और मानव बनने पर ही एक उसकी उपलब्धि है कि वो भगवत भजन करके भगवान के श्री चरणों में यदि चला जाए तो फिर वो इन चौरासी लाख योनियों से छूट जाता है। और एक साथ तभी आते हैं जब फिर ठाकुर प्रलय हो गई। प्रलय के बाद ठाकुर सो जाते हैं एक रात, प्रातःकाल उठते हैं, फिर उनकी इच्छा होती है, अरे यार बड़ी शांति सी है, एको हम बहुश्याम, मैं एक ही रह गया, अब मैं बहुत हो जाऊं। तो अपने रोम कूपों से वो जो है इन सब जीवों को सृष्टि कर देते हैं। फिर ये सारे जीव दोबारा से एक सृष्टि हो जाती है, दोबारा से सब धीरे धीरे ब्रह्मा जी सृष्टि करते हैं, विष्णु जी पालन करते हैं और शिव जी संहार करते हैं। एक बहुत लंबा क्रम है, एक साथ नहीं आते, धीरे धीरे आते रहते हैं, अपने कर्मों को भोगते रहते हैं, जाते रहते हैं, आते रहते हैं, जाते रहते हैं, जाते रहते हैं, आते रहते हैं। तो इस प्रकार से ये क्रम चलता है और जीव अपनी चौरासी लाख लोग योनियों में भटकता है।
कभी किसी संत वैष्णव कृपा से, स्वीकृति से, किसी पुण्य के प्रभाव से वो मनुष्य बनता है। मनुष्य बन के भी ज़्यादातर मनुष्य दुराचार करते हैं, अनाचार करते हैं, व्यभिचार करते हैं, शराब पीते हैं, मांस मदिरा का सेवन करते हैं। वो भी जीव है, वो भी ईश्वर के ही अंश। ये ध्यान रहे, जो आप भजन करते हो या मैं भजन करता हूँ तो मैं तो ईश्वर का अंश हूँ, शराबी ईश्वर का अंश नहीं है, ऐसा नहीं है। शराबी, दुराचारी, अनाचारी, व्यभिचारी वो भी ईश्वर का ही अंश है, बस वो भटक गया है। हो सकता है कभी गुरुदेव की कृपा से, किसी संत की कृपा से, किसी अहेतुक कृपा से, किसी धाम की कृपा से, किसी रज की कृपा से वो जाग जाए। और जागे हैं बहुत, जो बहुत लोग जागे हैं, पौराणिक काल में भी जागे हैं, आजकल भी जाग जाते हैं। किसी से बात करो तो स्वयं बताते हैं मैं पापी था, मैं दुराचारी था, मैं ये था, मैं वो था, अब सब छूट गया है, अब मैं भजन करता हूँ, माला झोली है, तिलक है, कंठी है। तो उनका जीवन एक जीवन में पवित्र हो जाएगा, एक जीवन में नहीं होगा। तो ठाकुर मान लो उन्होंने अभी भगवत भक्ति की और चौथी क्लास तक वो पहुंच गए, उनका शरीर पात हो गया, तो अगला जन्म उनको एक तो मानव का ही मिलेगा और वो भक्ति की पांचवी क्लास में आएंगे और पांचवी क्लास से आगे एक दो तीन जन्म में भगवत चरणारविंद की प्रेममयी सेवा को प्राप्त करके भगवान के धाम में चले जाएंगे। और यदगत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम, उनके धाम से फिर नहीं लौटेंगे। जय श्री राधे, जय निताई।
बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल।
हरि बोल हरि बोल हरि बोल।